नमस्कार, आप देख रहे हैं vats uvaach और मैं हूं Mukesh Vats. फ्रेंड्स, देवगुरु बृहस्पति का गोचर वृषभ राशि में हो चुका है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि यदि आपकी राशि मेष है या आपका लग्न मेष है तो आप लोगों के लिए वृषभ राशि के जुपिटर अगले साढ़े बारह महीनों तक किस तरीके का परिणाम देंगे। इसको अपनी राशि एवं लगन दोनों से देखिएगा, दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और खास करके तब जब किसी स्लो मूविंग प्लैनेट और वो भी जुपिटर जैसे इंपॉर्टेंट प्लैनेट के ट्रांजिट को समझना है। तो यदि आपको राशि या लगन दोनों ही नहीं पता हो, लेकिन आपके नाम के अक्षर से यदि मेष राशि निकलता है तो भी आप इसको देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। मेष राशि या लग्न वालों के लिए जुपिटर का ट्रांजिट आपके सेकंड हाउस में हो रहा है और सेकंड हाउस से बैठकर जुपिटर आपके सिक्स्थ हाउस, एट्थ हाउस और टेंथ हाउस को देखेंगे। देवगुरु बृहस्पति आप लोगों के लिए भाग्य भाव के स्वामी हैं और व्यय भाव यानी कि ट्वेल्थ हाउस के स्वामी हैं। अब फ्रेंड्स, यदि आपकी राशि या लगन मेष है तो ये ट्रांजिट आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छा ट्रांजिट है। आप स्थिति को समझिए, आपके भाग्य भाव के स्वामी आपके धन भाव में बैठे हुए हैं और आपके कर्म एवं लाभ भाव के स्वामी शनि अभी लाभ भाव में ही बैठे हुए हैं। यानी कि नेचुरल रूप से एक धन योग और एक लक्ष्मी योग का निर्माण ट्रांजिट में हो रहा है। तो इस गोचर का आप लोगों को पूरा लाभ उठाना चाहिए। ये विशेष करके उन लोगों को ज्यादा फायदा देगा जिन लोगों का चंद्रमा मेष राशि का है। लग्न वालों को भी फायदा देगा, लेकिन मेष राशि वालों को ये सेकंड का जुपिटर ज्यादा लाभ देगा। सेकंड हाउस में जुपिटर है, इसका मतलब है कि पूरा ध्यान आपका फैमिली और फाइनेंसेस पर रहेगा। फैमिली से संबंधित कोई भी परेशानियां यदि पहले से चली आ रही थी, उसको सॉल्व करने की दिशा में आप कदम उठाएंगे और आपको उसमें सफलता मिलेगी।
चाहे तो आप व्यवसाय में हैं, जॉब में हैं, किसी प्रोफेशन में हैं या फ्रीलांसर में हैं, आमदनी में वृद्धि होगी। और आमदनी में वृद्धि कैसे होगा? जुपिटर सिक्स्थ हाउस को देख रहे हैं, टेंथ को भी देख रहे हैं। ये आपसे मेहनत भी करवा लेंगे, नए अपॉर्चुनिटीज आपको दिलवाएंगे और कुछ अपॉर्चुनिटीज तो ऐसी होंगी जिसके बारे में आपने कल्पना भी नहीं किया होगा। आप यदि फैमिली बिजनेस में हैं तो फैमिली बिजनेस भी इस समय में बहुत अच्छा चलेगा आप लोगों का। तो कुल मिलाकर आमदनी के लिए, नए अवसरों की प्राप्ति के लिए, मेहनत करने के लिए और उसका लाभ कमाने के लिए ये समय बहुत अच्छा है। आपके पहले के जो भी इन्वेस्टमेंट्स हैं वो आप देखिएगा आपको काफ़ी अच्छे परिणाम देना शुरू करेंगे। नए इन्वेस्टमेंट्स के आइडियाज़ भी आपको इस समय में मिलेंगे। कुछ लोग इस समय में अचल संपत्ति, इमूवेबल प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, कीमती सामान, जेम्स एंड ज्वेलरी खरीद सकते हैं, घर में सुख सुविधा के सारे सामान आप जुटा सकते हैं। सेकंड हाउस का मतलब स्पीच भी होता है फ्रेंड्स। आपका जो स्पीच होगा, आपकी जो वाणी होगी वो बहुत ही आकर्षक होगी। आपकी वाकपटुता, आपका एलोक्वेंस, वाग्मिता जिसको कहते हैं, वो बहुत ही कमाल की होगी। लोग आपके तरफ आकर्षित होंगे, आपके बातों से कन्विंस होंगे और इसके वजह से भी आपका काम बनेगा। सिक्स्थ हाउस पर जुपिटर की दृष्टि है, एट्थ पर भी जुपिटर की दृष्टि है और सेकंड में स्वयं जुपिटर बैठे हुए हैं। मिष्टान भोजन के अवसर पूरे वर्ष मिलेंगे, लेकिन भोजन को थोड़ा मॉडरेट करने की आवश्यकता है, और नहीं तो फिर क्या होगा, जुपिटर फैट अक्यूमुलेशन के कारक हैं बॉडी में, कोलेस्टेरॉल बढ़ा सकते हैं, वजन बढ़ा सकते हैं, स्वास्थ्य में कुछ न्यूनता ला सकते हैं। तो स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रख लीजिएगा। सिक्स्थ हाउस पर दृष्टि है, पुराने लोन्स वगैरह को चुकाने में आप सफल होइएगा। अपने कार्यस्थल पर अपने रूटीन को आप सही कीजिएगा, पेंडिंग कार्यों को पूरा कर पाइएगा। आपके नीचे काम करने वाले कर्मचारियों का आपको पूरा सहयोग मिलेगा। टेंथ हाउस पर भी दृष्टि है जुपिटर की, जैसा मैंने कहा नए अवसरों की प्राप्ति होगी। वर्क प्लेस पर रिकॉग्निशन मिलेगा, कुछ लोगों को प्रमोशन मिल सकता है, नए बिजनेस आइडियाज मिलेंगे। तो कुल मिलाकर आमदनी के लिए ये समय हर तरीके से अच्छा है। एट्थ हाउस पर डबल ट्रांजिट का प्रभाव है।
विरासत से संबंधित चीजों में आपको फायदा हो सकता है। एट्थ हाउस पर याद रखिएगा जुपिटर और सैटर्न दोनों की दृष्टि है, तो एट्थ हाउस फुली एक्टिवेटेड हो जाता है। लेकिन राहु की भी दृष्टि है यहां, और राहु कहां बैठे हुए हैं? जुपिटर से एलेवेंथ में बैठे हुए हैं राहु, यानी कि रिस्क लेने की टेंडेंसी आपको ये दे सकते हैं। रिस्क मत लीजिएगा, नहीं तो ट्वेल्थ का राहु आपको कहीं फंसवा सकता है और इसके वजह से आप परेशानी में पड़ सकते हैं। एट्थ पर शनि और गुरु दोनों की दृष्टि है, इसलिए जो लोग भी एस्ट्रोलॉजी सीखना चाहते हैं, किसी भी गुप्त विद्या में महारत हासिल करना चाहते हैं, आप यदि इंश्योरेंस के फील्ड में हैं, हेल्थ केयर के फील्ड में हैं, आप यदि माइनिंग वगैरह जैसे सेक्टर में काम करते हैं, तो आप लोगों के लिए ये समय बहुत ही उपयुक्त समय होगा। देवगुरु बृहस्पति आप लोगों के लिए नाइन्थ और ट्वेल्थ दोनों के लॉर्ड हैं और इस ट्रांजिट में सिक्स्थ और टेंथ पर उनकी दृष्टि है। आप में से कुछ लोग काम के सिलसिले में विदेश जा सकते हैं, लंबी यात्राओं पर जा सकते हैं। जिन लोगों का भी विदेशों के साथ संबंध है, आप लोगों का यदि काम विदेशों के साथ चलता है तो आप लोगों के लिए भी ये समय बहुत अच्छा है। कुछ लोग फैमिली के साथ इस समय में प्लेजर ट्रिप्स वगैरह पर भी जा सकते हैं। ज्ञान और शिक्षा के कारक जुपिटर की दृष्टि आपके टेंथ हाउस पर है, तो काम से संबंधित ज्ञान अर्जित करने के लिए ये समय बहुत अच्छा हो जाता है। तो अपने स्किल्स को बढ़ाने के लिए, कोई भी नया ज्ञान प्राप्त करने के लिए, नया टेक्नोलॉजी को सीखने के लिए ये समय बहुत अच्छा है। और इस समय में आप यदि कुछ भी नया सीखते हैं, नया सर्टिफिकेशन का कोई कोर्स करते हैं, तो आगे आप लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छा सिद्ध होगा। कुल मिलाकर फ्रेंड्स, यदि आपकी मेष राशि या मेष लगन है तो ये जो लगभग साढ़े बारह महीने का पीरियड है, ये आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा पीरियड है। आप लोगों को यदि रेमेडीज़ क्या करना चाहिए ये जानना है, या देवगुरु बृहस्पति के इस ट्रांजिट का इस विश्व पर और एक जनरल लेवल पर हम लोगों के व्यक्तिगत जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा ये जानना है, साथ ही किन बातों का ध्यान रखना है इसको समझना है, तो जो वीडियो मैंने दो दिन पहले आप लोगों को दिया है जुपिटर के ट्रांजिट का, उसको एक बार अवश्य देख लीजिएगा। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगा। मुझे उम्मीद है आप लोगों को आज का यह वीडियो अच्छा लगा होगा, लॉजिकल लगा होगा। यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक अवश्य कीजिएगा और भी मित्रों के साथ, परिवार के सदस्यों के साथ शेयर कीजिएगा।
दूसरी राशि एवं लग्न के वीडियोस आपको एक-एक दिन पर मिलते रहेंगे। यदि आपका राशि या लग्न मेष के अलावे कोई दूसरा है तो उन वीडियोस को भी अवश्य देख लीजिएगा। आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं। फिर से मुलाकात होगी अगले किसी वीडियो में किसी और विषय के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हर हर महादेव, भारत माता की जय।